पिसी सी वार रूम आपको सीधा लिये चलते हैं जापर गोविंद राम में एक बाल क्या कुछ कह रहे हैं आप भी सुनिए सीडी के माध्यम से लोग जो है दिली तक पहुंच जाए अर्जुन राम जी गेर राजनितिक वक्ति हैं और बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है कि आज नेता और कारे करता हूं कि तो महां हत्या होगी राजनितिक रूप से और ये नेता बन करके बैठ गे इसलिए मैं बि जबागे वरिष्ट नेता हैं उन्होंने बिलकुल ताइद किया है कि असो गेलोजी के राजवें हमें जिला मिला है क्योंकि गेलोज साब ने विकास के अंदर कोई राजनितिक पाल्टी को नहीं देखा जहां भारती जन्ता पाल्टी थी वहां भी विकास हुआ है जहां का बाभीजी के पापड लेके खड़े हो गये थे कि बाभीजी के पापड खाओ और कोरोना भगाओ उससे ही जाहिर होता है कि वह वेपारी था इसको चंदा देने वाला था उसके पापड नहीं भी रहे थे अन्यता एक कलेक्टर रहा हुआ आदमी और पापड से कोरोना भग करते हैं अरे अर्जुन राम जी अगर डॉक्टर अंबेड कर भी कहीं वार बैट के तंदूरा बजाता तो मुझे बताओ कि आज भारत के अंदर समानता का अधिकार कहां से मिलता जो शुद्र जंगलों में रहने को मजबूर था अच्छूत का जीवन जीने को मजबूर था आज उसको समानता का अधिकार मिला है और अर्जुन राम जी सीट के उपर बैठें आरक्षन का लाब लेकर के बैठें वो भी डॉक्टर अंबेड कर की देन है इस देश के समिधान की देन है आज आप देख रहे हो दलितों पर अत्याचार हो रहा है जगे जगे महिलाओं परत्याचार हो रहा है महंगाई आकास छूरी है बेरोजगारी जबरदस्त है अगनिवीर लाकर के सेनका सत्यानास कर दिया लेकिन अर्जुन राम पड़े लिखे वक्ति होने के बावजूद भी एक स्टेडमेंट पूरे भारतवर्स में नहीं दिया है और आज यहां आकर प्रूल बढ़के जिश्टंग से अपने नेताओं की कार सेवा कर रहे हो और काटने का काम कर रहे हो यह बारती जंता पाल्टी ने बड़ो बढ़ों का इलाज भी किया है लक्षम्न बंगारू राष्टी अद्ध्यक्स थे इन्हीं के लोगों ने लाग रूपे की रिस्प समितिया नहीं बनाई है पंचायते नहीं बनाई है और सो यूनिट बिजली दो हजार यूनिट टूबेल पर फिरी 25 लाग का चिरिंजी वियोजना ओपियस देकर पूरे भारत को चुका दिया और केंदर की जो मोधी सरकार है उसको भी उनको फोला करना चाहिए मैं एक लाइन में कह देता हूँ अगर इनकी वकात होती तो यह एसेंबली के अंदर एक भी मंत्री के खिलाप अगर इन्होंने कोई क्रेप्शन के चार्ज लगा है तो मैं तो मैं कही रहा हूं भी कहलास वेकवाल ने अर्जुन राम पर लगाया है वो बिल्कुल सही है उस की उची स्री जांच हो लेकिन मोदी के राज में तो जाए कितना ही भरष्ट नेता हो बाज़पा में जाते ही वो सहुकार बन जाता है इसलिए अर्जुन राम की वोई पोजिचन है अर्जुन राम कोई राज्टान के लीडर नहीं है ये ठोपे हुए नेता है रिजरों को लोटी मोटी भी समझ होती तो आज वह सो गयलोत की परसंजा करते क्योंकि आज प्रमोस्टन में अरक्षन मातर राजस्तान के अंदर है अधतिनात ने नहीं दिया है वहां सविदान को जलाने की साजी शकी जा रही है इसलिए यह अर्जुन राम जी भी मैं तो कह रहा हूं चैलेंज दे रहा हूं कि आप विदानसभा में आ जाएं आपके वीडिया में आ रहा है अपने बेटे को लड़ा हो कि बेटे को क्यूं आप तो मुख्यमिंत्री के दावेदार हो आप आजाएं आपको पता लग जाएगा कि आशो के लोग जी क्या है राप क्या है गंगा कि अपड़ी